Audio Jungle.
सब्सक्राइब करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
कुशीनगर कुशीनगर में बन रहे इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान शुरू होने में खड़ी अंतिम बाधा भी गुरुवार को समाप्त हो गई। रनवे के ठीक बीच में पड़े ईदगाह की भूमि के स्वामियों से रजिस्ट्री कराने के बाद एसडीएम श्री प्रकाश शुक्ल के नेतृत्व में पहुंचे प्रशासनिक व पुलिस टीम ने ईदगाह हटवाकर नारायणपुर गांव की ओर से खुली चहार दीवारी को भी बंद करा दिया। रनवे के बीच का ईदगाह ही उड़ान शुरू होने में अवरोध बना हुआ था। इसके अतिरिक्त चार दीवारी के भीतर अधिग्रहण से बच्चे बानवे किसानों की भूमि भी लेने की कार्यवाही तेज गति से चल रही है। अब तक चौवन किसानों की भूमि रजिस्ट्री करा ली गई है। एयरपोर्ट का रनवे बनकर कई महीने से तैयार था। बीच में पत्या गांव के अब्दुल गफार व हसीना खातून नामक दो किसानों की बारह डिसमिल भूमि भूमि ईदगाह के रूप में पड़ा था। प्रशासन इसे लेने के लिए लगा हुआ था। बुधवार को दोनों किसान सहमत हुए। सर्कल रेट के हिसाब से पाँच, उन्नीस, चार सौ लाख रुपए प्राप्त कर उन्होंने नागरिक उड्डयन विभाग के नाम भूमि की रजिस्ट्री कर दी। यह भूमि विभाग के नाम होते ही उड़ान में सामने आ रही अंतिम बाधा भी समाप्त हो गई। सुबह लगभग 11 बजे एसडीएम शुक्ल, सीओ ओमपाल सह, कसिया, हाटा व तुर्कपट्टी थाने की पुलिस फोर्स व पीएसी बल के साथ मौके पर पहुंचे। ईदगाह की खुदाई कराकर रनवे का अधूरा कार्य शुरू करा दिया तो नारायणपुर गांव की ओर से हवाई पट्टी पर खुले मार्ग को भी बंद करा दिए। एयरपोर्ट पर वाहन व पशु प्रतिबंधित कस्या रनवे के बीच पड़ा ईदगाह का मसला सुलझने से उड़ान शुरू होने में सामने आ रही बाधा अब समाप्त हो गई है। आवश्यकता के अनुसार चिन्हित बानवे किसानों में से उत्साहपूर्वक तिरपन किसानों ने रजिस्ट्री कर दी है। शेष किसान भी दो दिन में रजिस्ट्री कर देंगे। एयरपोर्ट परिसर में किसी भी प्रकार का वाहन या पशु ले जाना आज ही से पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया गया है। पकड़े जाने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।